Hello everyone, success to sociology पर आप सभी का स्वागत है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और इस चैनल को और ज़्यादा लोगों तक शेयर कर दीजिए। ये क्लास बिहार Sociology से संबंधित है, मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्लास होने वाली है। चलिए क्लास को शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, सामाजिक व्यवस्था की संरचना से तात्पर्य है अंतर संबंधित परिस्थितियाँ और भूमिकाएं, सापेक्षिक रूप से सामाजिक संबंधों का स्थायी समुच्चय, व्यक्तियों के अधिकार और कर्तव्य, व्यक्तियों की समष्टि। राइट आंसर क्या होगा इसमें? सामाजिक व्यवस्था की संरचना से तात्पर्य है, इसमें राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर है ऑप्शन फोर, व्यक्तियों की समष्टि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैक्स वेबर के अनुसार वे संबंध जिसमें सामाजिक क्रिया का अनुस्थापन उन समूहों की व्यक्तिनिष्ठ भावनाओं में मिलता है जिसमें वे इकट्ठे पाए जाते हैं, निम्नलिखित कहलाते हैं। सहचार्यात्मक संबंध, सामुदायिक संबंध, संस्थागत संबंध, संकलनात्मक संबंध। राइट आंसर क्या होगा? मैक्स वेबर के अनुसार वे संबंध जिसमें सामाजिक क्रिया का अनुस्थापन उन समूहों की व्यक्तिनिष्ठ भावनाओं में मिलता है जिसमें वे इकट्ठे पाए जाते हैं, वे क्या कहलाते हैं? राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड, सामुदायिक संबंध कहलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का निम्न में से कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति को पिछड़ी जातियों की दशाओं का अन्वेषण करने के लिए शक्ति प्रदान करता है? अनुच्छेद 340, अनुच्छेद 332, अनुच्छेद 334, अनुच्छेद 341। राइट आंसर क्या होगा? भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति को पिछड़ी जातियों की दशाओं का अन्वेषण करने के लिए शक्ति प्रदान करता है? राइट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट, 340। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमेरिकन समाज के अध्ययन में मर्टन का उपागम था संघर्ष, संरचनात्मक, प्रकार्यात्मक, ऐतिहासिक, उद्विकासीय।
अमेरिकन समाज के अध्ययन में मर्टन का उपागम था। राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड, संरचनात्मक प्रकार्यात्मक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समाजशास्त्र में प्रकार्यवादी परिप्रेक्ष्य का उद्भव निम्न में से किसकी रचना से हुआ? Auguste Comte, Robert K Merton, Emile Durkheim, Parsons. प्रकार्यवादी परिप्रेक्ष्य का उद्भव किसके द्वारा हुआ? Auguste Comte, Robert K Merton, Emile Durkheim, Parsons. Right answer है option third, Emile Durkheim. Next question है, जिन महत्वपूर्ण मूल्यों पर सभी संस्कृतियाँ बल देती हैं वे हैं भौतिक प्रगति, स्वचेतन, स्वसंतोष, ग्रहिता। जिन महत्वपूर्ण मूल्यों पर सभी संस्कृतियाँ बल देती हैं वे क्या हैं? भौतिक प्रगति, स्वचेतन, स्वसंतोष, ग्रहिता। राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड, स्वचेतन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेलिंग पर्लमैन के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा कथन मजदूर संघों के उदय के लिए उत्तरदायी है? कार्य की सुलभता, सुदृढ़ता की आवश्यकता, बाल मृत्यु संख्या, अंतर्गर्भाशय मृत्यु संख्या। इनमें से क्या राइट आंसर होगा सेलिंग पर्लमैन के अनुसार? कौन सा कथन मजदूर संघों के उदय के लिए उत्तरदायी है? राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड, सुदृढ़ता की आवश्यकता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव समाज में कारक व्यवस्था बनाए रखते हैं निम्नलिखित में से कौन से हैं? मानव समाज में कारक व्यवस्था बनाए रखते हैं निम्नलिखित में से कौन से हैं? विश्वास, अनुशासन, श्रम विभाजन, समूह मत। राइट आंसर क्या होगा?
राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड अनुशास्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैक्स वेबर की मान्यता है कि तर्क संगत सत्ता तीन आधारों पर निर्भर है। निम्नलिखित चार आधारों में से उन एक को अंकित कीजिए जो वेबर द्वारा नहीं दिया गया है। वेबर द्वारा नहीं दिया गया है। विवेक पूर्ण आधार, परंपरागत आधार, वैधानिक आधार, चमत्कारी आधार। राइट आंसर क्या होगा? मैक्स वेबर के अनुसार तर्क संगत सत्ता तीन आधारों पर निर्भर है। और इन ये जो चार ऑप्शन दिए हैं इनमें से कौन सा एक नहीं है? तीन मैक्स वेबर ने बताए हैं, इनमें से कौन एक नहीं है? राइट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट विवेकपूर्ण आधार। मैक्स वेबर ने परंपरागत बताया है, वैधानिक और चमत्कारी बताया है। ऑप्शन फर्स्ट ये नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोई भी कार्य तब विचलन कहलाता है जब उसे विपथ गमन के रूप में परिभाषित किया जाता है। यह विचार किसके द्वारा दिया गया? Albert Cohen, Howard Becker, Gail Miller, David Maltzer. कोई भी कार्य तब विचलन कहलाता है जब उसे विपथ गमन के रूप में परिभाषित किया जाता है। यह विचार किसके द्वारा दिया गया है? ये परिभाषा किसने दी है कि कोई भी कार्य तब विचलन कहलाता है जब उसे विपथ गमन के रूप में परिभाषित किया जाता है? राइट आंसर है option second Howard Becker. Next question है, मानक शून्यता एनोमी की अवधारणा का विकास किसके द्वारा किया गया? Parsons, James Bryan, Durkheim, Marshall Clinard. Right answer क्या होगा? मानक शून्यता की अवधारणा का विकास किसके द्वारा किया गया है? राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड इमाइल दुर्खीम के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से विचलन से संबंधित नियंत्रण सिद्धांत किसने दिया है? Goodhart, Beccaria, Herskovits, Walter Burgess. विचलन से संबंधित नियंत्रण सिद्धांत किसने दिया है?
विचलन से संबंधित नियंत्रण सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया है? Goodhart, Beccaria, Herskovits, Walter Burgess. Right answer है option four, Walter Burgess. Next question है, जब सदस्यों में असहमति पैदा होती है तब उत्पन्न होता है एकमतता, संघर्ष, प्रतिस्पर्धा, सहयोग। जब सदस्यों में असहमति पैदा होती है तब कौन सी स्थिति उत्पन्न होती है? एकमतता, संघर्ष, प्रतिस्पर्धा, सहयोग। राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड, संघर्ष की स्थिति उत्पन्न होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न कथनों में से संघर्ष की सही विशेषता बताइए। यह अन्य व्यक्ति की इच्छा का प्रतिरोध नहीं करता, यह एक जैसे हितों के फलस्वरूप घटित होते हैं, यह किसी अन्य व्यक्ति की योजनाओं में बाधा नहीं पहुंचाता है, इसमें जानबूझकर विरोध करने का प्रयत्न किया जाता है। संघर्ष से संबंधित कौन सी विशेषता इसमें सही है? यह अन्य व्यक्ति की इच्छा का प्रतिरोध नहीं करता है, यह एक जैसे हितों के फलस्वरूप घटित होता है, यह किसी अन्य व्यक्ति की योजनाओं में बाधा नहीं पहुंचाता है, इसमें जानबूझकर विरोध करने का प्रयत्न किया जाता है। इसमें कौन सा राइट आंसर होगा? राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड, यह एक जैसे हितों के फलस्वरूप घटित होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आत्मसातकरण में निम्नांकित पाया जाता है। संस्कृति का दो तरफा विलयन, विभिन्न संस्कृतियों के पारस्परिक विलयन का अभाव, समूह का जैविकी संलयन, सांस्कृतिक भिन्नताओं का पूर्ण निरसन। आत्मसात में क्या नहीं, आत्मसात की प्रक्रिया में क्या पाया जाता है?
संस्कृत का दो तरफा विलयन, विभिन्न संस्कृतियों के पारस्परिक विलयन का अभाव, समूह का जैविकीय संलयन, सांस्कृतिक भिन्नताओं का पूर्ण निरसन। राइट आंसर है ऑप्शन फोर, सांस्कृतिक भिन्नताओं का पूर्ण निरसन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तृतीयक सहयोग क्या कहलाता है? समंजन, समायोजन, पृथक कार्य कार्य, व्यक्तिगत कार्यों को अंतर्ग्रथित करना। तृतीयक सहयोग के अंतर्गत क्या आता है? राइट आंसर क्या होगा? तृतीयक सहयोग कौन सी स्थिति होती है? राइट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट, समंजन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामंजस्यपूर्ण सांस्कृतिक व्यवस्था के निर्माण के लिए असमान सांस्कृतिक लक्षणों का पारस्परिक समायोजन क्या कहलाता है? प्रकार्यात्मक एकीकरण, सांस्कृतिक एकीकरण, आदर्श मूलक एकीकरण, सामाजिक एकीकरण। राइट आंसर क्या होगा? सामंजस्यपूर्ण सांस्कृतिक व्यवस्था के निर्माण के लिए असमान सांस्कृतिक लक्षणों का पारस्परिक समायोजन क्या कहलाता है? राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड, सांस्कृतिक एकीकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक वर्ष से कम आयु के बच्चों की मृत्यु को क्या कहते हैं? शिशु मृत्यु संख्या, नवजात मृत्यु संख्या, बाल मृत्यु संख्या, अंतर्गर्भाशय मृत्यु संख्या। राइट आंसर क्या होगा? एक वर्ष से कम आयु के बच्चों को किस श्रेणी में रखते हैं? कम आयु के बच्चों की मृत्यु को क्या कहते हैं, किस श्रेणी में रखते हैं? शिशु मृत्यु संख्या, नवजात मृत्यु संख्या, बाल मृत्यु संख्या, अंतर्गर्भाशय मृत्यु संख्या। राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट, शिशु मृत्यु संख्या। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिस्पर्धा का निम्नांकित लक्षणों में से सही लक्षण बताइए। प्रतिस्पर्धा समाज में निरंतर नहीं पाई जाती। प्रतिस्पर्धा वस्तुतः क्रिया व सामाजिक अंतःक्रिया के हर क्षेत्र में नहीं पाई जाती। प्रतिस्पर्धा संसार में अननुमोदित अधिक, अनुमोदित कम होती है। प्रतिस्पर्धा का लक्ष्य साधित परिस्थिति प्राप्त करना नहीं होता है। प्रतिस्पर्धा से संबंधित सही लक्षण क्या है?
सही लक्षण पूछा है प्रतिस्पर्धा से संबंधित। तो प्रतिस्पर्धा समाज में निरंतर नहीं पाई जाती, ये ऑप्शन गलत है। प्रतिस्पर्धा संसार में अनुमोदित अधिक और अनुमोदित कम होती है, ये भी गलत है। प्रतिस्पर्धा का लक्ष्य साधित परिस्थिति प्राप्त करना नहीं होता, ये भी गलत है। प्रतिस्पर्धा वस्तुतः क्रिया व सामाजिक अंतःक्रिया के हर क्षेत्र में नहीं पाई जाती, ये ऑप्शन सही है। ऑप्शन सेकंड राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संघर्ष का उपयोगी कार्य क्या है? यह सामाजिक परिवर्तन को अभिप्रेरित करता है, यह समूह को प्रभावित नहीं करता, यह बहुत महंगा नहीं है, यह समाज को विवादास्पद लक्ष्यों की ओर प्रचलित नहीं करता है। संघर्ष का उपयोगी कार्य क्या है? राइट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट, यह सामाजिक परिवर्तन को अभिप्रेरित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेबर ने तीन प्रकार की सत्ताओं का उल्लेख किया है, निम्न में से कौन उसमें सम्मिलित नहीं है? वैधानिक सत्ता, परंपरागत सत्ता, विशिष्ट सत्ता, करिश्माई सत्ता। राइट आंसर क्या होगा? वेबर ने सत्ता के तीन प्रकार बताए हैं, इस ऑप्शन में कौन सा उसमें से नहीं है? राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड, विशिष्ट सत्ता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेबर ने सामाजिक संगठन के आधार के रूप में किसे अधिक महत्व दिया है? सत्ता, शक्ति, सरकार, जनमत। वेबर ने सामाजिक संगठन के आधार के रूप में किसे अधिक महत्व दिया है? राइट आंसर होगा ऑप्शन सेकंड, शक्ति को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संस्कृति व्यवहार की संगठित व्यवस्था है, अभिलिखित मानक एवं मूल्य है, परिवर्तित नहीं की जा सकती, प्रशिक्षित प्रेक्षकों द्वारा विकसित है। कौन सा राइट आंसर होगा संस्कृत के संबंध में? इसमें कौन सा राइट आंसर है? व्यवहार की संगठित व्यवस्था है, अभिलिखित मानक एवं मूल्य है, परिवर्तित नहीं की जा सकती, प्रशिक्षित प्रेक्षकों द्वारा विकसित है। क्या होगा राइट आंसर?
राइट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट, व्यवहार की संगठित व्यवस्था है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके अनुसार यह कहा गया है कि जेल एक समुदाय है? सेंडरसन, मैकाइवर एवं Page, Allison Davis, Max Weber. इनमें से राइट आंसर क्या होगा? किस विचारक ने कहा है कि जेल एक समुदाय है? राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड, मैकाइवर एवं पेज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किन्हें कृषक समाज के अध्ययन का प्रणेता माना जाता है? रॉबर्ट रेडफील्ड को, ममफोर्ड को, रॉस को, सोरोकिन को। राइट आंसर क्या होगा? किसे कृषक समाज का प्रणेता माना जाता है? राइट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट, रॉबर्ट रेडफील्ड को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी समूह या व्यक्ति द्वारा किसी अन्य संस्कृति के संपर्क के प्रभाव से अपनी संस्कृति को परिवर्तित करना क्या कहलाता है? सांस्कृतिक भौतिकीकरण, सांस्कृतिक एकत्ववाद, अभिनतपूर्ण मनोवृत्त, सांस्कृतिक सापेक्षवाद। राइट आंसर इसमें क्या होगा? किसी समूह या व्यक्ति द्वारा किसी अन्य संस्कृति के संपर्क के प्रभाव से अपनी संस्कृति को परिवर्तित करना क्या कहलाता है? राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड, सांस्कृतिक एकत्ववाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाश्चात्य विचारक किस कारण से भारतवर्ष में नगरीय व्यक्तियों की प्रथाओं को ग्रामीण प्रथाओं से उच्चतर नहीं बता सकते हैं? सांस्कृतिक भौतिकीकरण, सांस्कृतिक एकत्ववाद, अभिनतपूर्ण मनोवृत्त, सांस्कृतिक सापेक्षवाद। पाश्चात्य विचारक किस कारण से भारतवर्ष में नगरीय व्यक्तियों की प्रथाओं को ग्रामीण प्रथाओं से उच्च नहीं बता सकते हैं? वो कौन सा कारण है?
राइट आंसर है ऑप्शन फोर, सांस्कृतिक सापेक्षवाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस एक निम्नलिखित में से किस एक समुदाय का लक्षण नहीं है? निम्नलिखित में से कौन एक कौन एक समुदाय का लक्षण नहीं है? विशिष्ट और सामान्य संस्कृति, सीमित प्रादेशिक क्षेत्र, अंतर संबंधी भूमिकाओं की संरचना, सापेक्षिक आत्मनिर्भरता। इनमें से कौन एक समुदाय का लक्षण नहीं है? राइट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट, विशिष्ट और सामान्य संस्कृति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समाज का निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण नहीं सही नहीं है? कौन सा लक्षण सही नहीं है? विशिष्ट लक्ष्य, जनसंख्या, संगठन, समय और स्थान। समाज के बारे में पूछा है, समाज का कौन सा लक्षण सही नहीं है? राइट आंसर है ऑप्शन फोर, समय और स्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संस्कृत और समाज से संबंधित समाधान सांस्कृतिक आधार पर किसके द्वारा निर्धारित होते हैं? मानव व्यवहार बृहद रूप से संस्कृति द्वारा निर्धारित होता है। मानव व्यवहार बृहद रूप से सभ्यता द्वारा निर्धारित होता है। एक समाज की प्रथाएं अन्य समाज के सदस्यों द्वारा आरक्षणीय समझी जा सकती हैं। आवश्यकताएं मनुष्य की क्रियाओं को निर्धारित करती हैं। संस्कृत और समाज से संबंधित समाधान सांस्कृतिक आधार पर किसके द्वारा निर्धारित होते हैं? इनमें से कौन एक राइट आंसर होगा? संस्कृति और समाज से संबंधित समाधान। राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड, एक समाज की प्रथाएं अन्य समाज के सदस्यों द्वारा आरक्षणीय समझी जा सकती हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसे आधुनिक पूंजीवाद का जनक माना जाता है? सेंट साइमन, मैक्स वेबर, वैज्ञानिक फ्रैंकलिन, केल्विन। क्वेश्चन में पूछा है आधुनिक पूंजीवाद का जनक किसे माना जाता है? राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड, वैज्ञानिक फ्रैंकलिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समाजशास्त्र का क्षेत्र वैज्ञानिक रूप से व्याधिकीय सिद्धांत का अजायब घर मात्र बन गया है, यह विचार किस समाजशास्त्री का है? ऑप्शन में है Sorokin, Emile Durkheim, Petrashevsky, Parson. Right answer क्या होगा? वैज्ञानिक रूप से व्याधिकीय सिद्धांत का अजायब घर मात्र बन गया है। समाजशास्त्र का क्षेत्र वैज्ञानिक रूप से व्याधिकीय सिद्धांत का अजायब घर मात्र बन गया है, ये विचार है पेट्राजेट्स्की का। ऑप्शन थर्ड राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समाजशास्त्र का विशाल क्षेत्र अफलप्रसू फूलों तथा घास पात से भरपूर है, यह विचार किस समाजशास्त्री का है? समाजशास्त्र का विशाल क्षेत्र अफलप्रसू फूलों तथा घास पात से भरपूर है, ये विचार किसने दिया है? Petrashevsky, Sorokin, Emile Durkheim, Herbert Spencer. Right answer क्या होगा? राइट आंसर है option first, Petrashevsky. Next question है, सोरोकिन ने सामाजिक स्तरीकरण के तीन प्रमुख प्रकार बताए हैं, निम्न में से कौन उनमें सम्मिलित नहीं है? आर्थिक, धार्मिक, राजनीतिक, व्यवसायिक। सामाजिक स्तरीकरण के आधार सोरोकिन ने तीन प्रकार बताए हैं, इनमें से कौन एक नहीं है?
राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड, धार्मिक नहीं बताए हैं उन्होंने, आर्थिक आधार बताए हैं स्त्रीकरण के, और राजनीतिक आधार बताए हैं और व्यावसायिक आधार बताए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन प्राथमिक समूह की विशेषता नहीं है? सामाजिक संबंधों का व्यक्तिगत स्वरूप, सामान्य मूल्य, खंड की व्यक्तित्व के रूप में पारस्परिक अंतःक्रिया, संबंधित व्यक्तियों से प्रगाढ़ भावात्मक प्रत्युत्तर की अपेक्षा। इनमें से कौन प्राथमिक समूह की विशेषता नहीं है? राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड, खंड की व्यक्तित्व के रूप में पारस्परिक अंतःक्रिया। ऑप्शन फर्स्ट राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोरोकिन ने अपनी किस रचना में संपूर्ण सांस्कृतिक व्यवस्था के तीन प्रमुख चेतनात्मक, भावात्मक और आदर्शात्मक रूप बताए हैं? Social and culture mobility, social and culture dynamics, society sociology. Right answer क्या होगा? सोरोकिन ने अपनी किस पुस्तक में संस्कृ-, तीन प्रकार की संस्कृतियों का वर्णन किया है? राइट आंसर है option second, social and cultural dynamics. Next question है, एक विवादी और बहुविवादी शब्द विवाद या समाज के लिए प्रयुक्त होते हैं, व्यक्तियों के लिए नहीं। निष्णाधीन पात्र या कर्मचारी व्यक्ति को बहुविवादी कहना भाषा के साथ खिलवाड़ करना है, यद्यप कुछ लोग ऐसा करते हैं। यह कथन किस समाजशास्त्री ने कहा है? Bukhenovich, Morgan, Lucy Mayer, Bogardus. Right answer क्या होगा? एक विवादी और बहुविवादी शब्द विवाद या समाज के लिए प्रयुक्त होते हैं, व्यक्तियों के लिए नहीं। निष्णाधीन पात्र या कर्मचारी व्यक्ति को बहुविवादी कहना भाषा के साथ खिलवाड़ करना है, यद्यप कुछ लोग ऐसा करते हैं। ऐसा कथन किस समाजशास्त्री ने कहा है?
राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर है option third Lucy Mayer. Next question है, एक विवाह ही विवाह का सच्चा स्वरूप रहा था और रहेगा, यह कथन किस समाजशास्त्री से संबंधित है? ब्रिफॉल्ट, मॉर्गन, बैकोफन, मैलिनोवस्की। विवाह के संबंध में ऐसी परिभाषा किसने दी है? एक विवाह ही विवाह का सच्चा स्वरूप रहा था और रहेगा, ये परिभाषा दी है मैलिनोवस्की ने। ऑप्शन फोर राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भ्रातृक बहुपति विवाह के संबंध में किस विद्वान का कहना है कि कभी-कभी सगे भाइयों के स्थान पर सगोत्री भाई मिलकर भी एक स्त्री से विवाह कर लेते हैं? ऑप्शन में है Rivers, Kapadia, Morgan, Malinowski. Right answer क्या होगा? भ्रातृक बहुपति विवाह के संबंध में किस विद्वान का कहना है कि कभी-कभी सगे भाइयों के स्थान पर सगोत्री भाई मिलकर भी एक स्त्री से विवाह कर लेते हैं? इसमें राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर है option first H R Rivers. Next question है, निम्नलिखित में से वह उत्तर बताइए जो ध्रुवीय पोलर परिस्थितियों का सही उत्तर नहीं है। नियोक्ता कर्मचारी, अधिकारी नागरिक, पिता बच्चा, राजनीतिक गिरोह का नेता। ध्रुवीय परिस्थितियों का सही उत्तर नहीं है। राइट आंसर है ऑप्शन फोर राजनीतिक गिरोह का नेता। ये ध्रुवीय परिस्थिति का सही उदाहरण नहीं है। नियोक्ता कर्मचारी ये है, अधिकारी नागरिक ये है, पिता और बच्चा ये है, ये तीनों हैं। राजनीतिक और गिरोह का नेता, इसमें कोई मेल नहीं है, ये नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस देश को कार्ल मार्क्स ने एशियाई समाज का उदाहरण माना है? Indonesia, Japan, Bharat, Sri Lanka.
किस देश को कार्ल मार्क्स ने एशियाई समाज का उदाहरण माना है? राइट आंसर है option third, Bharat. Next question है, निम्न में से किसके अनुसार ऊर्ध्वगामी एवं अधोगामी गतिशीलता समाज में नियमहीनता को जन्म देती है, जिसके फलस्वरूप आत्महत्या की दर बढ़ जाती है? Hollingshead, Emile Durkheim, Sorokin, Vroom एवं सेलजनिक। राइट आंसर क्या होगा? किसके अनुसार ऊर्ध्वगामी एवं अधोगामी गतिशीलता समाज में नियमहीनता को जन्म देती है, जिसके परिणाम स्वरूप आत्महत्या की दर बढ़ जाती है? राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर है option second, Emile Durkheim. Next question है, निम्नलिखित में से कौन सामाजिक नियंत्रण का सर्वाधिक महत्वपूर्ण अभिकरण है? कारखाना, परिवार, सामाजिक वर्ग, विद्यालय। सामाजिक नियंत्रण का सर्वाधिक महत्वपूर्ण अभिकरण है। राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर है सबसे महत्वपूर्ण अभिकरण परिवार है। Option second right answer. Next question है, बहिर्विवाह का समाजशास्त्रीय आधार है। विभिन्न भूमिकाओं के बीच संघर्ष को बचाना, रक्त में विविधता लाना, नैतिकता की रक्षा करना, धार्मिक कर्तव्यों की रक्षा करना। राइट आंसर क्या होगा? बहिर्विवाह का समाजशास्त्रीय आधार इनमें से क्या है? राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड, रक्त में विविधता लाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परंपरागत संयुक्त परिवार का वह लक्षण क्या है जो उसे अन्य प्रकार के परिवारों से अलग करता है? ऑप्शन में है एक ही रसोई का पका हुआ भोजन, संपत्ति का समान स्वामित्व, परिवार के सदस्यों का एक ही छत के नीचे निवास, एक से अधिक दंपति का साथ रहना। राइट आंसर इसमें क्या होगा?
एक ही रसोई का पका हुआ भोजन, संपत्ति का समान स्वामित्व, परिवार के सदस्यों का एक ही छत के नीचे निवास, एक से अधिक दंपति का साथ रहना। परंपरागत संयुक्त परिवार के बारे में पूछा गया है कि वो कौन सा लक्षण है जो उसे अन्य प्रकार के परिवारों से अलग करता है। राइट आंसर होगा ऑप्शन फोर, एक से अधिक दंपति का साथ रहना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मातृ परंपरा किस जनजाति में है? टोडा, खासी, भील, संथाल। इनमें से कौन सी एक मातृवंशी परंपरा वाली जनजाति है? टोडा, खासी, भील, संथाल। तो राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड खासी। इसके साथ ही गारो, जैंतिया और नायर, इसमें भी मातृवंशी प्रथा पाई जाती है। खासी जनजाति में सबसे छोटी लड़की के माध्यम से परिवार की सत्ता आगे बढ़ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदू विवाह के कितने प्रकार बताए गए हैं? दो, तीन, चार, आठ। हिंदू विवाह के कितने प्रकार बताए गए हैं? हिंदू विवाह के आठ प्रकार बताए गए हैं, जिनमें से चार प्रशस्त विवाह की श्रेणी में आते हैं और चार अप्रशस्त विवाह की श्रेणी में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगस्त कॉम्टे का, अगस्त कॉम्टे द्वारा प्रस्तुत विज्ञानों का वर्गीकरण किस विचारक के विचार से उत्प्रेरित है? Viscount Morley, Hegel, Benjamin Franklin, Saint Simon. Auguste Comte का विज्ञानों का संस्करण ये किस विचारक से उत्प्रेरित है? Viscount Morley, Hegel, Benjamin Franklin, Saint Simon. Right answer क्या होगा? राइट आंसर है option four, Saint Simon. Next question है, स्पेंसर किस उद्विकासवादी से अत्यधिक प्रभावित हुए थे? हर्बर्ट स्पेंसर किस उद्विकासवादी से अत्यधिक प्रभावित हुए थे? Mendel, Darwin, Brown, Malinowski.
राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड, चार्ल्स डार्विन से अधिक प्रभावित हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी समय विशेष में समाज में जो विचार, आदतें आदि प्रचलित होती हैं उन्हीं का स्थिर स्वरूप संस्थाएं हैं, यह कथन किसका है? ऑप्शन में है बोगार्डस, वीर स्ट्रीट, वेबलेन, एलेक्स इंकल्स। किसी समय विशेष में समाज में जो विचार, आदतें आदि प्रचलित होती हैं उन्हीं का स्थिर स्वरूप संस्थाएं हैं, ये कथन किस विचारक का है? राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड, थर्स्टीन वेबलेन। आज की क्लास बस यहीं तक। आई होप आप सबको ये क्लास ज़रूर पसंद आएगी और क्लास पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिए और इस चैनल से और भी ज़्यादा लोग जुड़ें। Thank you.